नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, देश के अंदर चुनाव का माहौल चल रहा है और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से चुनाव से रिलेटेड कुछ चीज़ है उसकी जानकारी मांग ली है। आइए समझते हैं खबर को विस्तार से कि क्या खबर है, क्या मांगी है सुप्रीम कोर्ट ने सूचना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से वो डिटेल मांग ली है जिससे चुनावी पार्टियों को इलेक्ट्रिक जो अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको जो चंदा मिलता है लोगों से उसकी डिटेल मांग ली है। आइए समझाते हैं पूरा मामला कि कैसे क्या-क्या हुआ है। दोस्तों, जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बिना चंदे के नहीं चल सकती है, तो सभी जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं ये चंदा लेती हैं। इनको जो देश की जनता है और जो विदेश के लोग भी हैं वो लोग भी इन लोगों को चंदा देते हैं और चुनाव बहुत ही महंगे होते हैं। इनके जो हलफनामे होते हैं जो चुनाव आयोग के देते हैं उसके जो अमाउंट लिखे होते हैं वो तो कुछ भी लिखे होते हैं, लेकिन जो हमें अपनी आंखों से दिखते हैं खर्चे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से वो बहुत अलग तरीके से होते हैं। जब चुनाव होता है तो नेता कैसे हेलीकॉप्टर से आना जाना सब कुछ करते हैं, एक बड़े बड़े मंच बनते हैं, तो वो कोई छोटा काम नहीं है, वो बहुत अच्छे तरीके से उसके पीछे खर्चा होता है। तो ये जो चंदा रिसीव होता था पॉलिटिकल पार्टी को, इस पर कोई पता नहीं लगता था कि इसको चंदा मिल कहाँ से रहा है, किसने दिया और कितना दिया, ऐसा कुछ भी नहीं पता लगता था। जो पॉलिटिकल पार्टी ने अपनी तरफ से बता दिया बस वही जानकारी होती थी लोगों के पास। तो इसके लिए भारत सरकार ने 2018 में कुछ सोचा। पहली बार 2017 में सोचा था। उस वक्त जो देश में अपने पुराने फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके थे अरुण जेटली जी, इन्होंने एक चीज़ लेकर आए देश के अंदर जिसको नाम दिया इलेक्टोरल बॉन्ड। इनका इनका ये मानना था कि इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू पॉलिटिकल पार्टी पैसा लेगी तो इससे पारदर्शिता ज़्यादा आएगी, लोगों को पता लगेगा कि किसने किस पॉलिटिकल पार्टी को पैसा दिया है और कितना पैसा दिया है। आइए समझते हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड था क्या। दरअसल दोस्तों, इलेक्टोरल बॉन्ड वो बॉन्ड है जिसको कोई भी व्यक्ति अपनी तरफ से खरीद सकता था। वो हज़ार रुपए का भी हो सकता था, दस हज़ार का, एक लाख का, दस हज़ार का और एक करोड़ का भी हो सकता था। उस बॉन्ड को बैंक से जाकर खरीदना है और उस खरीदे हुए बॉन्ड को फिर पॉलिटिकल पार्टी के पास जमा होना है और वो पॉलिटिकल पार्टी फिर उसको जाके फिर से बैंक में जमा करेगी और अपने पैसे को पूरी तरह से बुना लेगी। दरअसल भारत सरकार ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की उनतीस ब्रांचेज में ये सुविधा दी थी कि ये इलेक्टोरल बॉन्ड को बेचेंगे और इसको साल में सिर्फ चार बार ही ये इशू करेंगे, जैसे कि जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर के मंथ में ये इशू करेंगे। और जो व्यक्ति किसी अपनी पॉलिटिकल पार्टी को चंदा देना चाहता है तो वो जाएगा स्टेट बैंक, उस ब्रांच में और अपने इलेक्टोरल बॉन्ड को परचेस करेगा कि हमको सपोज़ दस हज़ार रुपये का इलेक्टोरल बॉन्ड चाहिए तो वो अपना एक दस हज़ार रुपये का इलेक्टोरल बॉन्ड के लिए वो फॉर्म भरेगा, जिसमें वो सारी अपनी डिटेल डालेगा कि मेरा नाम ये है, मेरा एड्रेस ये है, जिसको केवाईसी बोलते हैं। वो पूरी डिटेल भरने के बाद स्टेट बैंक में जमा कर देगा केवाईसी और उसको इलेक्टोरल बॉन्ड मिल जाएगा। और फिर वो इलेक्टोरल बॉन्ड जाके जिस पार्टी को चंदा देना चाहता है वहाँ जाके वो दे देगा। अब पॉलिटिकल पार्टी के पास इलेक्टोरल बॉन्ड आ जाएगा। अब इस इलेक्टोरल बॉन्ड को पॉलिटिकल पार्टी जाएगी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच में और वहाँ जमा कर देगी और State Bank of India political party के अकाउंट में वो पैसे ट्रांसफ़र कर देगा। तो इससे क्या हुआ, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास दोनों जानकारी आ गई। पहला तो किस व्यक्ति ने परचेस किया इलेक्टोरल बॉन्ड और फिर उसके बाद जब वो पॉलिटिकल पार्टी उसी बॉन्ड को कलेक्ट कलेक्ट कर के कलेक्शन के लिए जाएगी तो उसको पता लग जाएगा कि किस पॉलिटिकल पार्टी के पास ये पैसा आया है। तो SBI के पास दोनों जानकारियाँ आ जाएँगी। तो अब सुप्रीम कोर्ट यही कह रहा है कि भाई ये जो दोनों जानकारियाँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास आ गई है, अब इसको ये इन्फॉर्मेशन हमें दो और हम फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को देंगे ये इंफॉर्मेशन और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इसको अपने वेबसाइट पे डाल देगा ताकि एक क्लिक करे आम जनता और उसको पता लग जाए कि किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना चंदा मिला है और कहाँ से मिला है। ये जो डाटा है ये बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल डाटा है, इससे बहुत ही मतलब गोपनीय रूप से इसको रखा गया डाटा है स्टेट बैंक के हिसाब से। तो दोस्तों जब ये बॉन्ड जारी किया गया था उसी वक्त सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका डाल दी गई, एक एप्लीकेशन लगा दी गई और ये मांग करी गई कि ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, मतलब ये कोई संवैधानिक रूप से ये ठीक नहीं है। उसके पीछे तर्क यह दिया गया कि इसमें राइट टू नो है ही नहीं, किसी को भी जानने का अधिकार तो है ही नहीं। उसी में 15 फरवरी को अभी सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड को अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया और स्टेट बैंक को 6 मार्च तक ये बताने के लिए बोल दिया गया कि भाई आपके पास कितने लोग आए आपसे बॉन्ड खरीदने के लिए और फिर उस बॉन्ड को कितने लोगों ने पॉलिटिकल पार्टी को दे दिया और पॉलिटिकल पार्टी ने कि इसको कलेक्शन करा ली, ये डिटेल मांग ली। 6 मार्च का टाइम था, 4 मार्च के दिन पहुँच गए स्टेट बैंक वाले सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से कहने लगे कि सर हमें 30 जून तक का टाइम दे दीजिए क्योंकि इसमें कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है इसका और इसकी डिटेल जुटाने में बहुत टाइम लग रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने तुरंत इनको बोला कि आपको कोई एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलेगा और आपको ये काम करके देना है और 11 मार्च को ये बोला और इनको 12 मार्च को ये सब सबमिट करना था और चांस की बात देखिए कि इन्होंने 24 घंटे में सारा काम कर भी दिया। नहीं तो स्टेट बैंक के लिए क्या क्या बोला जाता है कि ये अपने काम को नहीं करते, काम को टाल देते हैं, लेकिन इन्होंने उस काम को किया और जाके ये दो अलग अलग फाइलों की डिटेल सुप्रीम कोर्ट में जमा कर दी। एक में बॉन्ड खरीदने वाले का डिटेल है और दूसरा किस पॉलिटिकल पार्टी को पैसा मिला है, ये डिटेल जाके दे दी है। सोचिए अगर ये तीस जून तक का समय इनको मिल जाता तो तीस जून तक में क्या होता, नई सरकार आ जाती, क्योंकि चुनाव ख़त्म हो जाते और नई सरकार की ये सोचिए कि मंत्रिमंडल तक बढ़ चुके होते, क्योंकि इतना लंबा समय मांग लिया इन्होंने इस डिटेल को देने के लिए। इन सबको देखते हुए ये फील होता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ दबाव रहा होगा, तभी ये रोका जा रहा था कि अभी हमको समय मिल जाए, हम बाद में दे देंगे। हो सकता है कि सरकार का कहीं ना कहीं कुछ दबाव हो सुप्रीम SBI में, ये भी पॉसिबिलिटी है। सोचिए सरकारी बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इन्होंने देश के सबसे प्रतिष्ठित जो वकील हैं हरीश साल्वे जी, उनको हायर किया हुआ है। और ये दलील हरीश साल्वे रख रहे थे कि ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, इसमें बहुत टाइम लगेगा। अब सोचिए पंद्रह फरवरी के बाद से चार मार्च को गए थे ये ये बात बोलने के लिए कि बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है और हमें छः आज जो छः तारीख को हम डेटा नहीं दे पाएँगे, आप हमें तीस जून तक का समय दे दिए। सुप्रीम कोर्ट ने इनसे यही कहा कि भाई साहब आप इतने टाइम तक जो काम कर रहे थे इसमें कितनी फाइलों पे आपने काम कर लिया है, आपने बहुत ही ज़्यादा इसको कॉन्फिडेंशियल रख लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन डाटा है कहाँ पे? कुछ तो किया होगा। अगर मान लो दस हज़ार फाइलें हैं तो इस पच्चीस छब्बीस दिन जो भी दस पंद्रह दिन हुए हैं इसमें दस फाइलें, हज़ार फाइलें, पाँच सौ फाइलें कुछ तो की रही होंगी, वो कहाँ है? इनके पास उसका कोई जवाब नहीं था। अब आपको बता दें कि इसमें जो एप्लीकेशन लगाई थी, एक संस्था है एडीआर, उसने लगाई थी और उसके जो वकील हैं प्रशांत भूषण जी हैं। प्रशांत भूषण बहुत ही फेमस वकील हैं, उन्होंने इस पर दूसरे साइड का केस वो लड़ रहे हैं। और आपको ये भी बता दें कि पिछले पाँच सालों में यानी कि 2017-18 से लेकर के और 22-23 तक जो चंदा हासिल किया है इसमें सबसे ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी को ही चंदा मिला हुआ है। इसमें समझ लीजिए कि साढ़े छः हज़ार करोड़ रुपए का चंदा भारतीय जनता पार्टी को मिला है और कांग्रेस को 1125 करोड़ के आसपास का चंदा मिला हुआ है। और इसके बाद तीसरे नंबर पे जो चंदा मिला है ये टीएमसी को मिला हुआ है, जो ममता ममता बनर्जी की पार्टी है तृणमूल कांग्रेस, इसको चंदा मिला हुआ है और इनको भी करीब 1100 करोड़ रुपए का चंदा मिला हुआ है, लगभग कांग्रेस के बराबर ही है समझ लीजिए। तो इतना जब पैसा चंदा मिल रहा है तो जनता को भी तो पता लगना चाहिए कि ये पैसा दे कौन रहा है इतना ज़्यादा। अब सरकार बीजेपी की है, अब सोचिए बीजेपी को साढ़े छः हज़ार करोड़ का चंदा और इन जो दूसरी पार्टियां हैं जो विपक्ष में हैं इनको ग्यारह सौ करोड़ का चंदा, तो कहीं ना कहीं असमानता तो दिख ही रही है। अब मतलब कितना है क्या है तो लोगों को पता तो लग जाए कि इसमें किस किसका पैसा है किसका नहीं है।
अब देखना ये होगा कि इसमें चुनाव आयोग इस डिटेल को कब डालता है अपनी वेबसाइट पे और लोगों के लिए कब अवेलेबल होता है। तो इससे जुड़ी हुई कोई और जो खबर आएगी, मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आ जाऊंगा। धन्यवाद।